है नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल the BIG BULL 420 पर। जैसा कि आपको पता है, अपने चैनल पे हम डेली एक मार्केट एनालिसिस वीडियो अपलोड करते हैं और every Friday to Saturday I think मैं एक वीडियो अपलोड करता हूँ जिसमें मंडे को कौन से 10 स्टॉक्स मूव कर सकते हैं उसमें मैं बात करता हूँ। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप INTRADAY STOCKS में ट्रेड करते हैं या आप अभी ट्रेडिंग सीख रहे हैं तो आप यहाँ से बहुत कुछ सीखने वाले हैं, ये मेरी जिम्मेदारी है। इस वीडियो में समथिंग 11 ऐसे स्टॉक्स के बारे में बात करूंगा, 11 स्टॉक्स को एनालिसिस करूंगा जो आपको INTRADAY MONDAY को जो है मूवमेंट दे सकते हैं, संभावना है। सो, अभी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मंडे टू फ्राइडे आपके साथ डेली मार्केट में लाइव जुड़ता हूँ। सो लाइक आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को हिट करने से। सो, आगे बढ़ते हैं। देखिए, सबसे पहले जो है मैंने यहाँ पूरी एक लिस्ट बना ली है। अपन जो है समथिंग 11 स्टॉक्स की बात करेंगे। अब यहाँ जो है सबसे पहले मैं इन्फी की बात करने वाला हूँ। इन्फोसिस आपने सुना होगा। इन्फी में क्या सीन चल रहा है देखो, मज़ा आएगा क्या सीन चल रहा है। सबसे पहले मैं जो है इसे लाइक एक थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग में लाऊं तो यहाँ एक जो है डबल टॉप पैटर्न जैसा आपको कुछ दिख रहा है, समझिएगा। सबसे पहले डबल टॉप देखना है आप लोगों को। ओके, आई थिंक यस दिख रहा है। अगर मार्केट जो है समथिंग इस कैंडल के नीचे क्लोजिंग दे देता है एग्जैक्टली, देन अपना जो है लाइक डबल टॉप कंप्लीट हो जाएगा और टारगेट अपन जो है एग्जैक्टली यहाँ तक का रख पाएंगे। ठीक है, ये अपना लेवल्स टू एनालिसिस हो गया। अब इसे अगर मैं ट्रेंड लाइन द्वारा देखूं तो क्या मुझे यहाँ कुछ और नज़र आ रहा है? अगर मैं मार्केट में इस प्रकार एक ट्रेंड लाइन खींच दूं तो क्या अपर साइड का ट्रेंड लाइन जो मैंने अभी खींचा है, क्या ये मेरा एक लेवल्स रिस्पेक्टिव ट्रेंड लाइन बन रहा है? एग्जैक्टली बन रहा है यार। अगर ऐसा का ऐसा ट्रेंड लाइन डाउन साइड में भी डल लगा दूं मैं, ठीक है, अगर ऐसा का ऐसा ट्रेंड लाइन एक डाउन साइड में मैं लगा दूं तो बताइएगा क्या मेरे लेवल्स रिस्पेक्ट हो रहे हैं यहाँ पे? ठीक है, सो आई थिंक यहाँ जो एक चैनल बन रहा है जिसमें मार्केट डाउन साइड आ रहा है, अप एंड डाउन करता हुआ। सो आई थिंक मार्केट जब भी जो है पंद्रह सौ अट्ठासी पॉइंट सेवन जीरो इन्फोसिस की बात हुई है, 1588.70 का लेवल है, ब्रेक डाउन करता है। सो लाइक 1573.95 तक का लेवल आपका बन सकता है और और नीचे जाता है तो आपको लालच नहीं करना है, आपको इस ट्रेंड लाइन की रिस्पेक्ट देखने को मिल सकती है, अच्छी खासी संभावना है। क्योंकि लाइक इसके नीचे, इस ट्रेंड लाइन के नीचे भी मार्केट गया नहीं है पिछले समथिंग कितने दिनों से नहीं गया, एक बार देखने दीजिए मुझे।
ठीक है। लास्ट टाइम इस ट्रेन लाइन के पीछे चार अगस्त को था, उसके बाद से मार्केट अभी इसी ट्रेन लाइन के अंदर चल रहा है। सो लाइक अभी हाल फ़िलहाल में संभावना कम है कि इसके नीचे चला जाए। सो, अपनों को लाइक इन्फी में एक लेवल टूटता है तो ये अपने लिए अगले लेवल तक के लिए टारगेट्स हैं। आपको ये जितने भी लाइक मैं अभी लेवल्स प्रोवाइड करने वाला हूँ, जितना भी वीडियोस पूरा चल रहा है, सो लाइक ये टोटली आपको सिखाने के लिए this video is only for educational purpose. आपको अपने आप से करना होगा, लाइक सीखना अपन यहाँ सीख सकते हो बिल्कुल। आ, किस प्रकार लेवल्स डिफाइन करते हैं, किस प्रकार लेवल फाइंड करते हैं, ये चीज़ आप इस वीडियो में सीख सकते हो बड़ी आसानी से। एक इन्फोसिस हो चुका है, इसके बाद मैं बात करूँगा भारती एयरटेल के बारे में। भारती एयरटेल कर क्या रहा है, किस प्रकार भारती एयरटेल का स्ट्रक्चर है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नया पुराना देखना नहीं है। एक काम करेंगे, भारती एयरटेल में पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम लगा है। सो लाइक अपन एक इस प्रकार से अपर साइड में एक जोन क्रिएट करने का मैं ट्राई करूँगा। दो लेवल्स मैं अपर साइड में लगा दूंगा। बेसिकली एक लेवल आपके लिए मेन होगा, वो होगा सेवन, एक सेकंड रुकिएगा, ठीक है, seven hundred thirty seven point six zero का लेवल है। जब भी मार्केट इस लेवल के पास गया सेलिंग आई है, जब भी मार्केट इस जोन के पास है, एक जोन है, नीचे आया, जब भी ऊपर गया है अच्छा खासा तबाही वाला नीचे आया, जब भी मतलब हमेशा पहली फर्स्ट टाइम से सेकंड टाइम में ज़्यादा नीचे आया है, मतलब ये हमारे लिए बहुत स्ट्रॉन्ग सप्लाई हो रहा है, एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन हमारे लिए हो रहा है। सो लाइक मैं चाहता हूँ मार्केट क्या करे, अब अगर अपनों को सप्लाई ही देखना है इतना ज़्यादा अच्छे से, सो क्यों ना क्यों ना क्यों ना एक और लेवल सप्लाई के लिए अपन लगा दें। ओके समथिंग जो है मैं चाहूँगा इस लेवल के नीचे अपन सप्लाई देखें, ठीक है, और इसे थोड़ा नीचे भी कर ले तो कोई नुकसान वाली बात नहीं है। सात सौ सत्ताईस point nine five lakh seven hundred twenty seven point nine five का लेवल है, इसके नीचे अगर निकल जा रहा है भारती एयरटेल, देन अपन इसमें काफ़ी अच्छा सेलिंग देख पाएंगे। एक काफ़ी अच्छा मुझे इसमें लाइक हाँ ठीक है ट्रिपल टॉप के दीजिए या लाइक प्राइस एक्शन बन रहा है, मार्केट कंसोलिडेशन हुआ है इस लेवल्स पे। So like whenever market breaking this level market जाएगा, समथिंग आपको मार्केट में यहाँ तक की सेलिंग भी देखने को मिल सकती है, संभावना है सात सौ अट्ठारह डाउन साइड में। और नहीं होता है तो मैं भी एक बुलिश फ्लैग एंड पोल जैसा आपको कुछ दिख सकता है, न्यूट्रल चार्ट पैटर्न होता है। सो मार्केट क्या करेगा फिर अपर साइड में निकलने का ट्राई करेगा। ये दो कंडीशन आपको भारती एयरटेल में देखने को मिलता है, ठीक है। अब इसके बाद जो है मैं अगले अपने एक स्टॉक की बात करूंगा, एसीसी जो हमारा स्टॉक है इसकी। सो लाइक एसीसी स्टॉक में आपको क्या दिख रहा है, देखो मुझे एसीसी स्टॉक में अगर एक अपर साइड में इस प्रकार एक ट्रेन लाइन लगा दूं और इसी ट्रेन लाइन की बेस पे एक जोन लगा दूं, जोन क्या होते हैं? ये सप्लाई या डिमांड जोन होते हैं मार्केट में। ये एक मेरा वीडियो है, आप मेरी प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा यार, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार बन रहे हो, बहुत हेल्प हो जाएगा आपको, सीरियस बता रहा हूँ। सो ठीक है, सो लाइक हो क्या रहा है यहाँ पे मार्केट में एक लेवल और यहाँ मैं लगाऊँगा। आप बोलोगे सर इतना दूर क्यों लगा रहे हो? क्योंकि ये लेवल मुझे इंपॉर्टेंट लगा है, इससे पहले चोपीनेस है, ठीक है, ये लेवल मुझे इंपॉर्टेंट लगा है। So whenever market breaking like two thousand three hundred and fifteen fifty point three nine five, like तेईस सौ पंद्रह पॉइंट पचानवे का लेवल है। मार्केट अगर ये लेवल तोड़ दे रहा है देन मार्केट में सेलिंग आ सकता है। एक कंफर्मेशन आप और एक ट्रेंड लाइन लगा पाओगे, अच्छा रहेगा, ठीक है। एसीसी की बात हो रही है, ओके जस्ट वेट यार। इस प्रकार अगर देखो आप, एक सेकंड यार, ये एरो नहीं, ट्रेंड लाइन लगाना है। हाँ जी, ये देखिए यहाँ से इस प्रकार एक ट्रेंड लाइन लगा पाओगे ना तो ये असेंडिंग ट्रायंगल जैसा भी आपको दिखेगा। So like market trend line breakdown करके आपका एक लेवल तोड़ दे रहा है तो फिर आप उसमें सेलिंग कर पाओगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और अगर आपको अग्रेसिव जाना है कि नहीं मुझे जल्दबाजी में ट्रेड करना है, सो लाइक आप यहाँ भी जा पाओगे, उसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम वाली बात है नहीं, ठीक है। इस स्विंग, प्रीवियस स्विंग पे भी आप जो है सेल कर पाओगे। पर मैं चाहूँगा मार्केट में आप जो है दो हज़ार तीन सौ पंद्रह पॉइंट पचानवे के नीचे सेल करो और आपका बाइंग लेवल बन जाएगा two thousand three hundred and sixty two point five zero, like दो हज़ार तीन सौ बासठ पॉइंट पचास का आपका जो है बाइंग लेवल बनेगा एस सी सी में। इसके बाद जो है अगली शेयर जो अपना है उस पर बात करेंगे टी सी एस। अब टी सी एस में बन क्या रहा है थोड़ा बड़े टाइम फ्रेम पर देखना रहेगा। चलो ठीक है, देखो सबसे पहले इसे पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर मैं एनालिसिस करूंगा, फिर पाँच मिनट टाइम फ्रेम पर भी करूंगा, क्योंकि टी सी एस में मोस्टली बंदे ट्रेड करते हैं यार। सो लाइक एक अपर साइड में मैं इसमें जोन लगा दूँ तो इस तरह से मुझे जोन भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल लग रहा है, क्योंकि मुझे पता है मार्केट में जब जब मार्केट इस जोन के पास गया है मार्केट में सेलिंग आया है। जोन क्या होता है भैया, जोन जहाँ से सेलिंग या बाइंग आता है, बहुत अच्छा खासा एक पर्टिकुलर कुछ जोन होता है, कुछ एरिया होता है, ठीक है। यहाँ पे आया सेलिंग आया, यहाँ पे आया सेलिंग आया, यहाँ पे आया मार्केट सेलिंग आया, यहाँ पे आया सेलिंग आया, यहाँ पे आया सेलिंग आया, और यहाँ पे आया उसके बाद भी सेलिंग आया। सो लाइक मुझे प्रूव करने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन मैंने फिर भी बताया है कि मार्केट में ये एक जोन है और ये एक लेवल है। एक अगर एक लास्ट लेवल लगा दे इसका तो हाँ तीन हज़ार चार सौ छब्बीस पॉइंट नब्बे, like three thousand four hundred twenty six point nine zero का लेवल है, बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल है। जब भी मार्केट गया है आपको सेलिंग दिखाया है। So like whenever market break तीन हज़ार चार सौ छब्बीस पॉइंट नब्बे लेवल, देन अपन उसमें सेलिंग करेंगे, बाइंग करेंगे एग्जैक्टली। जब तक के लिए अपन वेट कर लेंगे यार, जब तक के लिए इंतज़ार कर लेंगे। और एक लेवल मैं आपको दे रहा हूँ, <clears throat> ठीक है, एक लेवल मैं आपको दे रहा हूँ दोस्त, वो लेवल आपका बन रहा है समथिंग जो है ठीक है, सबसे पहले ट्रेंड लाइन चल रहा है। <clears throat> सबसे पहले आपका एक ट्रेंड लाइन चल रहा है काफ़ी अच्छा, लाइक ये ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन कर रहा है और एक लेवल मैं आपको देना हूँ डाउन साइड का। ये दो लेवल्स जो है लाइक ट्रेंड लाइन और ये लेवल, ठीक है। डाउन साइड में अगर आपको टीसीएस में ट्रेड करना है तो तीन हज़ार तीन सौ साठ point three zero, like three thousand three hundred and sixty point three zero के नीचे अपनों को सेलिंग करना रहेगा। सो लाइक क्लियर हुआ होगा। अब पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर ये एनालिसिस था, पाँच मिनट में अग्रेसिव अगर आप लोग करते हैं तो डाउन साइड के तो यही लेवल रखूंगा मैं यार। डाउन साइड में मैं चाहता हूँ यही लेवल रहे, तीन हज़ार तीन सौ साठ के नीचे अपन सेल करेंगे, तब तक के लिए वेट कर लेंगे। उसके पहले क्या है, सो लाइक उसके पहले आपको सिर्फ एक लेवल दूंगा टीसीएस में, जिसके ऊपर मार्केट जैसे निकलता है बाइंग कर पाएंगे आप, प्रॉब्लम नहीं होगा आपको। ये लेवल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। कितने का है, तीन हज़ार तीन सौ छियानवे, like three thousand three hundred and ninety six का एग्जैक्टली लेवल है। ब्रेकआउट जब भी कर रहा है टीसीएस, एक रिट्रेसमेंट पे आप बाइंग कर पाओगे with a stop loss, with a logical stop loss. वापस बता रहा हूँ, ये सारे लेवल्स आपको एजुकेशनली प्रोवाइड करवा रहा हूँ। इसमें आपको लर्निंग करना है, इन लेवल्स पे ट्रेड नहीं करना है, इन लेवल्स को समझना है, इन लेवल्स को मार्केट में लगाना है और सीखना है। अपने आप से, अपने आप को, आपको अपने आप से लेवल्स फाइंड करना है, देन आपको ट्रेड करना है। ये लेवल सिर्फ और सिर्फ सिखाने के लिए है, इससे ज़्यादा इन लेवल्स का कुछ भी नहीं है, ठीक है। आपका एनालिसिस अलग होना चाहिए, आपको सिर्फ और सिर्फ सिखाने के लिए ये लेवल्स है। वापस बता रहा हूँ, अगर आप इनसे ट्रेड कर रहे हो तो बात अलग है, बाकी मैं नहीं चाहता आप इनसे ट्रेड करो, मैं सिर्फ ये चाहता हूँ आप इन लेवल से सीखो, ठीक है। वापस बता रहा हूँ, इन लेवल से सीखने का ट्राई कीजिएगा, मार्केट में देखिएगा लेवल रिस्पेक्ट हो रहा है नहीं हो रहा है। अगर हो रहा है तो क्यों ना आप भी इसी प्रकार से ट्रेड करना चालू करो, इसी प्रकार से लेवल्स बनाना चालू करो, इसी प्रकार से सीखना चालू करो। सो लाइक आपको सेटिस्फेक्शन होना चाहिए कि हाँ आपने अपने हिसाब से बनाए हैं लेवल, उसके बाद ही आप इन पर काम करें। मेरे अकॉर्डिंग लाइक आपका जो भी इसमें सारा आपका रिस्क अपना होगा, रिवॉर्ड अपना होगा, अगर आप इन लेवल्स पे काम भी करते हो तो। सो लाइक अपने पहले अपने सब कुछ चेक कर लीजिएगा, ये सारे लेवल्स में आपको अपने अकॉर्डिंग ही ट्रेड करना है। आ, ये लेवल्स आपको सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनली प्रोवाइड कर रहा हूँ। ओके, लाइक टीसीएस हो चुका है, रिलायंस देखेंगे। भैया रिलायंस तो बना हुआ है यार, ये तो मैंने लाइव में ही क्रिएट कर दिया था रिलायंस का। कुछ भी नहीं करना दोस्त, रिलायंस के दो लेवल्स नोट डाउन करो, एक लेवल नोट डाउन करो डाउन साइड का, एक सेकंड रुकिए, ठीक है। डाउन साइड का लेवल है रिलायंस का दो हज़ार छः सौ छः point two zero, like two thousand six hundred and six point two zero का लेवल है। इसके नीचे रिलायंस निकल रहा है, रिलायंस में सेलिंग बनेगा। अपर साइड का एक लेवल दे रहा हूँ two thousand six hundred and twenty three point nine zero, like दो हज़ार छः सौ तेईस पॉइंट नौ जीरो का लेवल है। अगर, अगर रिलायंस जो है इसके ऊपर निकल जा रहा है इस लेवल के ऊपर, सो लाइक यहाँ एक ट्रिपल बॉटम भी क्रिएट हो जाएगा, देन मार्केट में काफ़ी अच्छी बाइंग आ सकती है, संभावना अच्छी खासी बनेगी फिर।
ठीक है दोस्त, इसके बाद अगर जो है मैं अगले स्टॉक्स के बारे में बात करूँ जो अपना बजाज फाइनेंस बन रहा है, लाइक बजाज फाइनेंस में अगर मैं एक बार सारा लेवल वगैरह रिमूव कर दूँ और नया लेवल एक ही लगाऊंगा वापस से, वही लेवल जो मैंने हटाया अभी, ठीक है, सात हज़ार दो सौ चौहत्तर point four five, like seven thousand two hundred and seventy four point four five का लेवल है डाउन साइड का। अगर इसके नीचे जो है बजाज फाइनेंस जा रहा है तो फिर इसमें सेलिंग आएगा। अपर साइड से एक ट्रेंड लाइन भी इस प्रकार से काफ़ी अच्छा फॉलो हो रहा है। और यहाँ देखो ये क्यों जाएगा इस लेवल के नीचे, क्योंकि ये एक लेवल है, ये एक जोन है, ठीक है, और जोन इंपॉर्टेंट है मुझे लग रहा है। So like whenever market breaking seven thousand two hundred and seventy four point forty five, like सात हज़ार दो सौ चौहत्तर पॉइंट पैंतालीस का लेवल है, जब भी तोड़ेगा मार्केट में सेलिंग आ सकती है, संभावना है। अपर साइड में अपन निकलेंगे एग्जैक्टली जो है सात हज़ार चार, सात हज़ार तीन सौ उनपचास पॉइंट नौ zero, like seven thousand three hundred and forty nine point nine zero का लेवल है। इसके ऊपर जब भी निकलेगा, इसके ऊपर अपन क्या करेंगे, बाइंग करेंगे इस लेवल के ब्रेकआउट पे, ठीक है। ट्रेंड लाइन तो टूटेगा ही टूटेगा, लेकिन ये लेवल भी ब्रेक होगा तो दो कंफर्मेशन अपने पास रहेगी, ठीक है। इसके बाद मैं बात करना चाहूँगा महिंद्रा एंड महिंद्रा में। देखो वैसा ही सिनेरियो बन रहा है, ज़्यादा कुछ डिफरेंट है नहीं। एक लेवल अपन डाउन साइड में लगाएंगे, ठीक है, इस लेवल पे एक जोन लगाएंगे। जोन तो क्या है, ये एक लेवल ही है, इंपॉर्टेंट लेवल मुझे लग रहा है। सो लाइक मार्केट जब भी क्या करेगा, one thousand two hundred and thirty five point four five, like बारह सौ पैंतीस पॉइंट पैंतालीस का लेवल है, बारह सौ पैंतीस पॉइंट पैंतालीस का लेवल है। मार्केट अगर महिंद्रा एंड महिंद्रा का इसे ब्रेक डाउन कर दे रहा है तो इसमें सेलिंग बन सकता है, संभावना काफ़ी अच्छा ही रहेगा। अपर साइड का एक ट्रेंड लाइन इस प्रकार फॉलो हो रहा है। सो लाइक मार्केट जब भी अपर साइड में बाइंग करना रहेगा, अगर अपनों को मार्केट में बाइंग करना है सो कम से कम अपनों को एक लेवल है बारह सौ पैंतालीस पॉइंट पिचहत्तर, one thousand two hundred and forty five point seven five, like बारह सौ पैंतालीस पॉइंट पिचहत्तर, one thousand two hundred forty five point seven five का लेवल है, बारह सौ पैंतालीस पॉइंट पिचहत्तर का लेवल है। ब्रेकआउट होता है रिट्रेसमेंट के बाद इसमें अपन बाइंग बन सकती है। ब्रेक डाउन होता है रिट्रेसमेंट लाइक एक प्राइस एक्शन बिल्ट होने के साथ मार्केट के सेंटीमेंट्स चेकआउट करने के साथ इसमें सेलिंग बन सकती है। अब देखेंगे कोटक बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक का क्या सीन है। एक ही तो लेवल है यार, वापस चलो हटाने की भी ज़रूरत नहीं मुझे। एक लेवल आप लगाइएगा one thousand eight hundred and seventy one point three zero, like अट्ठारह सौ इकतीस का लेवल है, अट्ठारह सौ सॉरी अट्ठारह सौ इकहत्तर पॉइंट तीस का लेवल है, अट्ठारह सौ इकहत्तर पॉइंट तीस का लेवल है, one thousand eight hundred seventy one point three zero का लेवल है। लाइक डाउन साइड जैसे ही ब्रेक डाउन होगा अपन सेलिंग कर पाएंगे।
अपर क्योंकि ये लेवल में प्रीवियस डेज में क्या बना था, इधर देखो यार, पहले सीखने का मकसद है तो सीखेंगे, एक सेकंड। प्रीवियस डेज में क्या बना था, रेजिस्टेंस बना था, अभी हाल फिलहाल में दो बार क्या बन चुका है, सपोर्ट बन चुका है। सो लाइक मार्केट जब भी यहाँ जा रहा है, मार्केट या तो पुल अप या पुल बैक ले रहा है। सो मुझे लगता है मार्केट जब भी ये लेवल तोड़ेगा अब, देन मार्केट में काफ़ी अच्छी सेलिंग आएगा। ट्रेंड लाइन अगर मैं इस प्रकार लगा दूँ तो बहुत ज़्यादा सीधा ट्रेंड लाइन लग रहा है, ठीक है। सो लाइक मैं चाहता हूँ मार्केट में अपन बाइंग कब करें, महिंद्रा कोटक महिंद्रा बैंक में ज़्यादा अग्रेसिव ना होते हुए अपन बाइंग करेंगे समथिंग जो है इस लेवल के ऊपर, इस स्विंग के ऊपर। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लेवल है। लाइक अट्ठारह सौ तिरानवे point one zero, one, one thousand eight hundred ninety three point one zero का लेवल है। ब्रेक आउट हो रहा है ये वाला लेवल, रिट्रेसमेंट पे अपन कर पाएंगे। जैसे यहाँ क्या हुआ, ये मार्केट में लेवल रिस्पेक्ट रिट्रेस ऊपर मार्केट आया ऊपर नीचे, ठीक है। सो लाइक ये लेवल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इम्पोर्टेंट होने ही वाला है। सो, संभावना है मार्केट में, प्रोबेबिलिटी है कि हाँ मार्केट आपको अपर साइड और लोअर साइड इन लेवल्स पे मूवमेंट दे दे। इसके बाद जो है हम अपन बढ़ेंगे अपने नौवे स्टॉक की तरफ, नौवे नंबर लाइक नाइन्थ स्टॉक की तरफ अपन जा चुके हैं, ठीक है दोस्त। सो लाइक यहाँ देखना पड़ेगा मार्केट में क्या सीन चल रहा है, ठीक है। ओके देखो यार आईटीसी में भी काफ़ी भाई लोग ट्रेड करते हैं। सो लाइक मुझे लगता है आईटीसी जो है एक लेवल में आपको आईटीसी का सिर्फ एक ही लेवल दूंगा, इसमें कोई पैटर्न वगैरह बने ना बने, लेवल ज़रूर बन रहा है, स्ट्रॉन्ग लेवल है। 311.40 लाइक 311.40 का लेवल है। इसके नीचे आईटीसी निकल जाता है, सेलिंग बन जाएगा। कहाँ तक के लिए बन जाएगा, अगर मैं यहाँ एक लेवल इस प्रकार लगा दूँ तो 311 से 309.75 तक जो है इसमें सेलिंग बन जाएगा। और लेवल बहुत ज़्यादा रिस्पेक्टिव लेवल है, प्रीवियस डेज में बहुत ज़्यादा रिस्पेक्टिव लेवल आपको देखने को मिलेगा। सो लाइक मार्केट जब भी तोड़ेगा ना ये लेवल अपन सेलिंग कर देंगे। और अपन को बाइंग कब करना है इस टीसीएस में, आईटीसी में। सो लाइक आईटीसी में अपन बाइंग कर पाएंगे तीन सौ तेरह like three hundred and thirteen point zero five का लेवल है, इसके ऊपर बाइंग करें कर पाएंगे। ये दो लेवल्स आपको इसमें नोट डाउन कर लेने हैं बस। 311.40 के लेवल के नीचे सेल कर पाएंगे, 313.05 के ऊपर बाय कर पाएंगे। लेकिन आपको एक चीज़ देखना रहेगा, कैंडल प्रॉपर क्लोज दे। सो लाइक जैसे ही क्लोजिंग दे उसमें घुस मत जाना, नहीं तो अगला कैंडल एक बेरिश कैंडल बन के फंसाएगा। सो लाइक आपको करना क्या है, जैसे कैंडल क्लोज दे ऊपर मार्केट थोड़ा सस्टेन करे, ठीक है, कंसोलिडेशन दे, रिट्रेस वगैरह रहे, उसके बाद आपको एंट्री करना रहेगा, नहीं तो आपको अवॉइड करना रहेगा, ठीक है। इसके बाद जो है आईटीसी के बाद नौकरी स्टॉक जो है हमारा, इसमें मैं बात करना चाहूँगा। बहुत अच्छे नौकरी में देखो अपर साइड से एक ट्रेंड लाइन फॉलो हो रहा है, ठीक है, नौकरी स्टॉक में क्या हो रहा है, एक ट्रेन लाइन आपको लगाना रहेगा अपर साइड से, इस प्रकार एक ट्रेन लाइन फॉलो हो रहा है, बहुत अच्छा सा। ठीक है दोस्त, अब डाउन साइड से क्या हो रहा है, डाउन साइड से एक लोअर साइड से एक ट्रेन लाइन अपना फॉलो हो रहा है। सो लाइक मुझे लग रहा है इसमें सिमेट्रिकल ट्रायंगल बन रहा है, एग्जैक्टली बन रहा है। ठीक है, इसमें क्या बन रहा है, सिमेट्रिकल ट्रायंगल बन रहा है पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर, सॉरी पाँच मिनट टाइम फ्रेम पर, पाँच मिनट टाइम फ्रेम पर अगर आप इसमें ट्रेड करोगे ना, सो लाइक एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल बन रहा है। अब देखो यहाँ तो सिमेट्रिकल बन रहा है, एक बार पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर देखें तो क्या चल रहा है। ओके, लाइक पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर भी अपन को जो है सिमेट्रिकल एक्सेप्ट करना रहेगा। अब मान लीजिए यहाँ एक जोन लगा रहा हूँ मैं, ओके ठीक है, नौकरी में एक जोन लगाया है मैंने, आपको एक लेवल दे रहा हूँ, इसके नीचे एक कैंडल क्लोज देते पंद्रह मिनट का चार हज़ार तीन सौ तिरानवे point five zero, like four thousand three hundred and ninety three point five zero का लेवल है। ब्रेक डाउन देता है, इस लेवल के नीचे निकलता है, सेलिंग करेंगे। अपर साइड से मुझे लग रहा है जहाँ तक एक ट्रेंड लाइन फॉलो हो तो रहा है। ओके चलो ठीक है यार, अपर साइड में आप एक काम करिएगा, आपको एक लेवल दे रहा हूँ, उसके ऊपर आप बाइंग कर लीजिएगा, सबसे बेस्ट रहेगा। पाँच मिनट के लिए तो आपको सिमेट्रिकल दिख जाएगा और पंद्रह मिनट के लिए आपको एक लेवल दे दिया है मैंने four thousand five hundred and eleven point seven zero का। अगर पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर आप इंट्राडे करते हैं, so whenever market breaking this trend line then breaking four thousand five hundred and eleven point seven zero, then आप बाइंग कर पाएंगे। कहाँ तक के लिए कर पाएंगे, समथिंग जो है, ठीक है, four thousand five hundred and eighty point three zero, like पैंतालीस सौ अस्सी पॉइंट तीन जीरो के नीचे तक आप जो है इसमें बाइंग रह पाएगी नौकरी में। अब अपन बढ़ रहे हैं अपने कौन से नंबर के स्टॉक, अपने ग्यारहवें नंबर के स्टॉक की तरफ अपन बढ़ रहे हैं, Tata power. Like Tata power में हो क्या रहा है, चल क्या रहा है, ठीक है। सो मुझे जहाँ तक लग रहा है टाटा पावर में एक काफ़ी अच्छा ट्रेंड लाइन मुझे देखने को मिल रहा है। ठीक है यार, मार्केट ट्रेंड लाइन वगैरह तो ठीक है, लेकिन मार्केट में एक जोन लाइक थोड़ा सा देखना, देखिएगा, ट्राई कीजिएगा देखने का, समझने का ट्राई कीजिएगा, बताइएगा हाँ ऐसा कुछ हो रहा है या नहीं हो रहा है। सो लाइक आपको क्या टाटा पावर एक जोन में दिख रहा है? मुझे बहुत अच्छे से जोन में दिख रहा है, up and down side something जो है ये जोन फॉलो हो रहा है। I think दो अगस्त से एक जोन में जो है टाटा पावर चल रहा है। So whenever Tata power breaking this down side trend line, और एक और लेवल मैं आपके लिए लगा रहा हूँ टाटा पावर में, इस ट्रेंड लाइन के नीचे जब भी टाटा पावर निकले, कौन सा एक लेवल है दो सौ इकतीस पॉइंट पचास का, two thousand sorry two hundred thirty one point five zero का लेवल है, ब्रेक डाउन हो रहा है, सेलिंग बन सकता है बहुत सारा इसमें। लाइक एक तो ये, ये ये ट्रेंड लाइन चल रहा है और डाउन साइड का दो सौ इकतीस पॉइंट फाइव ज़ीरो का लेवल है, नीचे ब्रेकडाउन होता है, अपन सेलिंग कर पाएंगे। इसमें अगर अपनों को बाइंग करना रहेगा, बाइंग का क्या पोजीशन रह सकता है, मैं चाहूँगा बाइंग अपन जो है इसमें एक लेवल दे रहा हूँ आपको, इसके ऊपर ही करें। दो सौ छत्तीस, two thirty six, two hundred and thirty six point zero five का लेवल है। इसके ऊपर जब भी टाटा पावर निकले अपन बाइंग करें, बाकी अपन इसमें क्या है बाइंग अवॉइड करें। दोनों लेवल आई होप आपको समझ में आ गए होंगे। आई होप गाइस आपको ये ग्यारह स्टॉक्स का एनालिसिस अच्छा लगा होगा। प्लीज़ यार आपका एक प्रीशियस कमेंट मेरे लिए बनता है, मैं चाहता हूँ आपका एक कमेंट मेरे लिए हो, मुझे अच्छा लगता है आपका कमेंट पढ़कर, लाइक कैसा लगा ये वीडियो बिल्कुल आना चाहिए। सो लाइक लाइक कमेंट और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब, ये तीन चीज़ें आपको करना रहेगा, प्लीज़ कर दीजिएगा। अगर हेल्प मिला है, सीखने को मिला है, ज़रूर कीजिएगा, बहुत मज़ा आएगा। और जो स्विंग ट्रेड मेरे भाई लोग करते हैं उन सभी के लिए एक जो एक बंधन बैंक करके है, आपको बताता हूँ, जब भी बंधन बैंक एक लेवल है उसको तोड़ दे, आप इसमें स्विंग करना चाहोगे तो स्विंग ट्रेड भी हो जाएगा। डे टाइम फ्रेम पर मैं इसे एनालिसिस करूँगा, ओके, सारे लेवल्स क्लियर करके, ठीक है। जो भी, जो भी भाई लोग जो है स्विंग ट्रेड करते हैं, स्विंग करना चाहते हैं, एक स्टॉक मैं आपके लिए लाया हूँ। जब भी मार्केट में बंधन बैंक में दो सौ इक्यानवे point six zero like two ninety one point six zero का लेवल है, ब्रेकआउट हो, डे टाइम फ्रेम पे देख रहा हूँ, ब्रेकआउट हो अपर साइड में, अपन इसमें एक काफ़ी अच्छी बाइंग जो है कर पाएंगे। सो अपनों को सिर्फ ये लेवल का ब्रेकआउट का वेट है, अपनी बाइंग काफ़ी अच्छी तक बन सकती है। आई थिंक समथिंग अपना पहला टारगेट अपन रख पाएंगे 324 तक का। सो लाइक ये चीज़ आप देख पाओगे। सो आई होप गाइस यार आपको अच्छा लगा होगा, मैंने आपको बता ही दिया, आपको एक कमेंट करना है कैसा लगा है वीडियो, लाइक ज़रूर करना है और चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि मंडे टू फ्राइडे डेली आपके साथ लाइव में भी मैं जुड़ता हूँ। सो ठीक है यार, मिलते हैं मंडे लाइव मंडे मार्केट में लाइव में। तब तक के लिए मस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए, चुस्त रहिए, मिलते हैं यार।